चक्रवाती तूफान दाना की दस्तक बहुत ही जल्द देश के कुछ हिस्सों में होने जा रही है और इसके चलते क्या कुछ तैयारिया की गई है ये भी आपको विस्तार से बताएंगे कितना शेत्र प्रभावित होगा ये भी आपको बताएंगे कहां कहां पर इसका बहुत जादा असर हो सकता है ये भी आपको बताएंगे देगे अंडमान सागर से उठा चकरवाती तुफान दाना बंगाल की खाड़ी की तरह बहुत तेजी से बढ़ रहा है और साइकलोन 24 अक्टूबर की आधी रात या 25 अक्टूबर को पूरी में टकराएगा पूरी तट से टकराएगा और इस दोरान 120 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ्तार से हमाय चलने वाली है 3000 से जादा परिटकों को सुरक्षित घर भेज दिया गया है होटल की बुकिंग चार दिन के लिए कैंसल कर दी गई है रोक दी गई है ओडिशा में 14 जिलों के सभी स्कूल कॉलेजों की 25 अक्टूबर तक छुट्टी कर दी गई है कर्मिचारियों की छुट्टियां रद्ध हो चुकी हैं क्योंकि यहाँ पर काम बढ़ जाएगा सभी पूजा विदी विदान से अपने समय पर होंगी लेकिन शधालूं से 25 अक्टूबर तक नहीं आने की विंति की गई है ताकि शधालू आएंगे नहीं भीड़ होगी नहीं और लोगों की जान को खत्रा नहीं होगा तुफान का जो असर है वो बंगाल में भी देखने को मिलेगा ओडीशा में 150 तो बंगाल में 198 ट्रेनों को रद किया गया है देए अब ट्रेनों का जो रफ्तार है इस पर भी रोक लगा दी गई है ओडीशा में जहाँ 1500 ट्रेनों को कैंसल किया गया है बंगाल में 199 ट्रेनों को कैंसल कर दिया गया सरकाने दीघा, पूर्वी, मोदिनीपूर और दक्षणी 24 परगना जिलों से करीब डेड़ लाख लोगों को निकाल कर सुरक्षित इस्थान पहुचाया है और यह माना जा रहा है कि 21 अक्टूबर से अंडमान सागर से निकला चक्रवाती तुफान दाना ये बंगाल के खाड़ी होते हुए पूरी तटसित टकराने वाला है साइकलोन का जो असर है वो छेह राज्यों में होगा पश्चिम मंगाल जहां पूर्व मेदिनी पूर दक्षिन 24 परगना और उत्तर 24 परगना जहां पर जोड़दार बारिश के असार है 23 ऑक्टूबर के बेच भारी बारिश हो सकती है दूसरा है ओडिशा 24 ऑक्टूबर को पूरी खुरदा गंजम और जगत सिंग पुर जिलों के लिए अलग-अलग भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है रेड अलर्ट जारी किया गया है बिजली के साथ आंधी तु तुफान के आने से पहले ही करनाटक में भारी बारिश बार जासे हालार पहले से बने हुए है लेकिन अगर ये तुफान दस्तक देता है तो इसमें और जादा दैनी स्थिती बन सकती है तमिल नाडू भी से अच्छूता नहीं है जहापर पुडूचेरी आई, एमडी ने दक्षिन भारत के तमिल नाडू और पूरवी भारत के कुछ राज्यों में पास दिन तक भारी बारिश की चेतावनी जारीगी है। को ही लगभग खाली कर दिया है पूरा इलाखा, सरकारी बसों ने परेटोकों को स्टेशन छोड़ा और इसलिए प्लेटफॉर्म रात भर भरा रहा, यहां पर भारी भीर देखने को मिली है। पार हो जाती तो इसे चक्रवाती तुफान कहते हैं। सरकारी अलट हो चुकी हैं, तमाम व्यापक इंतजामात किये गए हैं, रहने के, खाने पीने के और सुरक्षित इस्थान पर रुखवाने की, पहले से व्यवस्था कर ली गए हैं। बाकिस, तुफान, दाना को लेकर आपकी क्या कुछ राय है और कैसे मदद की जा सकती है, कैसे बचा जा सकता है। न्यूस जेटी ने सभी को पहले से अलट करना शुरू कर दिया ताकि आप खुद की सुरक्षा पर विशिज ध्यान दिस्ततर करें, सुरक्षित रहें सामधान रहें।